जै शनी डेव प्रिय भक्तगरों भगवान शनी डेव नवग्रह देवताओं में सूर्य पुत्र के लूप में एक बहुत ही महत्वपून इस्थान रखते हैं शनी ग्रह जो है वह है मकर लगन, मकर राशी एवं कुम्ब लगन एवं कुम्ब राशी का स्वामी माना जाता है जिन व्यक्तियों की जरम खुंडली में शनी अशो अवस्था में होके हैं उन सभी व्यक्तियों को लोग नीलम पहनने की सला देते हैं उनको नीलम पहनना चाहिए या नहीं पहनना चाहिए या उनकी जरम खुंडली देखकर ही निर्धारित किया जा सकता है नीलम की बारे में कहा गया है कि नीलम भगवानशी शनी देव का सबसे प्रियरतन है और वह कुछ ही समय में एक भीकारी को राजा बनाने में समर्थ है तो दूसरी तरफ गलत हाथों में पढ़कर गलत व्यक्तियों दोरा पहने जाने पर वह कर राजा को बेकारी बना देता है हमारे राजनीती में बहुत सारी महानवाओं यो बहुत प्रसिद्य नेतागर हैं जिने हर व्यक्ति जानता है नीलम नतन को धारण कर अपने भाग्य को बहुत उचाईयों तक पहुचा चुए है अगर शनी की धहिया से शनी की सारे साती से कोट कचैरी से मुकदमेवाजी से चोरी त्याने से परिशान हो रहे हो या बीमारिया उनको घेरे रहती है तो है अपनी जनम कुटी के अमसार विशेश शरम का और विशेश वजन का निलम मंत्रसित प्रान पतिष्टित और जागरत करवाकर अगर अपने शरीर पर धारण करेंगे तो निश्चित रूप से यह उनके लिए अत्यन्त शुवफ अदाई हो क्या अभी तक आपकी शादी नहीं हुई क्या आपको योगे जीवन साथी नहीं मिल पा रहा क्या आप अपने प्यार को मैरिज में कनवर्ट करना चाहते हैं क्या आप अपनी लवर से शादी करना चाहते हैं क्या आपका रिष्टा होकर के तूट जाता है तो आज ही 133 देशों में प्रसित शनी मंदिर बाले परम पूज्य गुरू रजनीश रिशी जी से अपनी सभी समस्याओं का समधान जानिये अधिक जानकारी के लिए संपर्ख करें तो आएए हम मेश लगन के व्यक्तियों के लिए आपको बताते हैं कि मेश लगन के अले व्यक्ति निलम धारण कर सकते हैं या नहीं जैसा कि आप देख रहे हैं मेश लगन के व्यक्तियों के लिए शनी जो है जो शनी ग्रहे हैं वे दशम और एकादस भाव का स्वामी होता है दशम भाव करम भाव है और एकादस भाव आमंदनी भाला भाव है और यह दर बहुत ही शुम भाव है तो इस हिसाब से मेशलगन वाली व्यक्ति अपनी करम को अगर वो अपनी करम यानि अपनी व्यापार में अपनी केरियर में और उचाहियों को प्राप्त करना चाहते हैं या अपनी अमनिनी में और व्रदी प्राप्त करना चाहते हैं तो वहे नीलम नतन को अपनी कुंडली के हिसाब से अपनी जनम कुंडली के अमसार निश्चित वजन का एक निश्चित रंग का क्योंकि नीलम में बहुत सारे रंग होते हैं और हर एक रंग हर व्यक्ति को सूट नहीं करता है तो एक निश्चित रंग और निश्चित वजन का जो की जनम कुंडी को देखकर ने धारित किया जा सकता है उसकी अंगुठी बनवा कर अगर धारण करेंगे तो निश्चित रूप से अगर युग है अंगुठी मंत्र से प्राण पतिश्चित और जागरत है तो उनको बहुत ही शुक्पल प्रदान करने होंगे मगर ध्यान रहे कि जब भी मेशलग हमाली वेक्ति नीलम को धारण कर रहे हूं तो कलर का विश्चित ध्यान करें कि हमें किस रंग का नीलम और कितने वजन का नीलम धारण करना चाहिए और किसी बहुत ही योगी विद्वान से इस नीलम की अंगूठी को मंतिश्चित प्रांट पतिश्चित और जागरत करवा कर ही धारण करें पर यह भक्त करों अगर आप किसी ऐसे व्यक्ति को नहीं जाते हैं जो आपको यह बता सके कि आपको किस रंग का कितने वजन का नीलम धारण करने से फाइदा हो सकता है या आपकी परिशानियों को दूर कर सकता है चाहिवर परिशानिया चोरी चकाली की परिशानिया हो शनी धहिया की परिशानियों हो शनी साड़े साथी की परिशानियों हो शनी की अंतर दशा शनी की गोचरकाल की दशा शनी की महा दशा या शनी की प्रतिंतर दशा की परिशानियों से आप जूज रहे हो या बीमारिय एक विशेश रंगा और विशेश भजन का मली अपने शकी पर एक विशेश जगेव धारण करेंगे तो निश्यत से वे आपको, आपकी परिशानियों को दूर करने वाला होगाnte आपको शुबता परदान करने वाला होगा और आपके कस्टों से आपको बुक्त कराने वाला होगा और दुर्भाग की पर अगर आप जो आपको आपकी जर्म पूली डिखकर आपकी मदद नहीं कर पा रहा हो तो आप बिना किसी जिजग के अपनी स्कीम पर जो नंबर आ रहे हैं जिसमें हमारा इमेल एंड्रेस, हमारी वेबसाइट, हमारी मुबाईल और लेंड नहीं नंबर आपको आ रहे हैं उन नम्मरों पर बिना किछी जिजग के आप हमें अपनी जनम पूली दिखाकर हमसे जानकारी हासिल कर सकते हैं और मंत्र, सिद्ध, प्राण, पतिष्टित और जागरत की वी नीलम रतन की या किसी अन्य रतन की अंगुठी जो आपके भाग्य को चमकाने में आपकी परिशानियों को दूर करने में साहे को उसे निसम कोच हमारे शनी मंदिर से प्राप्त कर सकते हैं जो पूरी दुनिया में आप कहीं भी रहते हों आपके एड्रेस पर आपकी साइज या एड्जस्टिमिल साइज के अनुसार बनवा कर आपको इन्शॉर्ड स्पीड कोस्ट के पारसल के द्वारा भेजे जाने की जिम्मेवारी या भेजे जाने की गारंटी हम अपने शनी मंदिर की तरफ से लेते हैं कि हमारा शनी मंदिर गारंटी लेता है कि आप दुनिया के किसी भी कौनी में रहते हों और अगर आपको हमसे मंत्र सिद्य प्राण पचिस्ठित और जागरत की होई अपनी जनम कुली के अच्वार विशेष वजन या विशेष रंकी नीलम रतन की अमूथी या किसी अन्य रतन केया मुठी जाए वो हीरे की हो, पन्य की हो, उखराज की हो, रूदी की हो, कोवीत की हो, कैटसिय की हो, या किसी और रतन के सबस्टूट चूट केया मुठिया semi-precious rings जिने कहते हैं उपर रतन के मुठिया अपने संकूछ हमसे प्राप्त कर सकते हैं उसके लिए आप इस्क्रीन पर आ रहे हैं नमरों पर हम जाकर हमसे संपर्क स्थापित कर सकते हैं हमें इमेल कर सकते हैं हमारे द्वारा इन ग्रहों की अंगूठियों को रत्मों की इन अंगूठियों को मंत्र, सिद्र, प्राण, पतिशिच और जागर्द करवा कर दुनिया के 133 देशों में हमारी इस शनी मंदिर के द्वारा भेजा जा रहा है हजारों लाखों लोग हमसे इन उठियों को बनवा कर अपनी परिशानियों को दूर कर चुके हैं अपनी जीवन से इन परिशानियों को दूर कर चुके हैं अपनी किसमत को नित्य नई उचाईयों पर ले जा रहे हैं और आप धी अगर किसी योगी व्यक्ति को अपने आज पास नहीं पा रहे हैं और आप हमसे अपनी अउठियों को मंतर से प्राट प्रिश्टित और जागरत करवा कर बनवाना चाहते हैं तो आप बिना किसी जीजक्ये इस्क्रीप पर आ रहे हैं इन नंबरों पर हमारी इमेल पर हमारी वेबसाइट पर या फोन नंबर या मुबाईल नंबर पर जाकर ह हमसे संपर्क इस्थाफित कर सकते हैं फोन, कॉल या मुबाईल पर कॉल करने के लिए समय का अवर्शे ध्यान लखे हमसे संपर्क करने का सबे समय जो है सुबह सारे दसवरी से लेकर शाम को सात वजी तक आप कभी भी हमसे संपर्क इस्थाफित कर सकते हैं कि आप उसके बा भारत के रिशी मुनियों ने हजारों वर्षों की खोज और तपस्या से मनुष्य की परिशानियों को दूर करने का अद्बुत तरीका यग्य एवं मंत्र विज्ञान खोजा पूरी दुनिया में अपने कश्टों को दूर करने का ऐसा कोई दूसरा साधन नहीं है अगर आप अपने जीवन में पैसा, वैपार, केरियर, शादी, प्यार, ग्रेहों का दोश, शत्रू या अन्ने किसी समस्या से परिशान है तो आप हमारे शनी मंदिर में गुरू रचनीश रिशी जी और गुरुमा रुक्मनी जी से अपने ग्रेहों की परिशानियों को दूर करने के लिए स्वैम आकर या ओनलाइन विशेश यग्य अनुष्ठान कराएं गुरुमा रुक्मनी जी अब तक विभिन प्रकार के हजारों यग्य और अनुष्ठानों को देशी और विदेशी भगतों के लिए अपने पवित्र हातों से सफलता पूर्वक संपन कर चुकी हैं अधिक जानकारे के लिए संपन करें